तमिलनाडु में कथित तौर पर बिहारी मजदूरों की पिटाई का फर्जी वीडियो शेयर करने के मामले में आरोपी youtuber मनीष कश्यप को सोमवार यानी 10 अप्रैल को भी सुप्रीम कोर्ट से राहत नहीं मिली। बता दें, मनीष कश्यप का केस जस्टिस कृष्णा मुरारी और जस्टिस संजय करोल की पीठ के कोर्ट नंबर तेरह में सुनवाई के लिए सूचीबद्ध किया गया था। वहीं इस संबंध में मनीष कश्यप के वकील डॉक्टर एपी सिंह ने कहा कि मनीष मामले की सुनवाई के लिए 10 अप्रैल की तारीख मिली थी। उनका केस नंबर तिरसठ था, लेकिन भोजनावकाश तक तिरालीस मामलों की ही सुनवाई हो पाई, यानी उनके केस का नंबर नहीं आया और लंच के बाद इस मामले की सुनवाई करने वाले दोनों जज किसी अन्य मामले की सुनवाई के लिए किसी और कोर्ट में चले गए। लिहाजा मनीष कश्यप के मामले में सोमवार को सुनवाई नहीं हो पाई है। अब उनका केस फिर से सुनवाई के लिए सूचीबद्ध होने के बाद अगली तारीख पर होगी। मनीष कश्यप की ओर से सुप्रीम कोर्ट में पिछले गुरुवार को याचिका दायर की गई थी। इस मामले में को चीफ जस्टिस यानी सीजेआई की अध्यक्षता वाली पीठ के सामने उठाया गया था। इस दौरान याचिकाकर्ता के वकील ने अंतरिम राहत के लिए अदालत में अपील की थी। इसके साथ ही मनीष कश्यप के वकील ने कोर्ट से मांग की थी कि इस प्रकरण में उनके खिलाफ दर्ज सभी मामलों को एक जगह क्लब कर दिया जाए और कश्यप के खिलाफ एनएसए भी हटा दिया जाए, जिसका तमिलनाडु राज्य की तरफ से पेश हुए वरिष्ठ अधिवक्ता संजय हेगड़े और अमित आनंद तिवारी ने विरोध किया था। हेगड़े ने कहा कि कश्यप न्यायिक आदेश से हिरासत में है और यह अवैध हिरासत का मामला नहीं है। इस पर पीठ ने कहा था, अगर वह हिरासत में है तो हम अंतरिम राहत कैसे दे सकते हैं। मामले की सुनवाई के दौरान जस्टिस चंद्रचूड़ ने राहत देने से इनकार करते हुए सुनवाई के लिए 10 अप्रैल की तारीख दे दी थी। बता दें, youtuber मनीष कश्यप को तमिलनाडु में Bihar के प्रवासी मजदूरों पर कथित हमले का फर्जी वीडियो बनाकर उसके प्रसार करने और दो राज्यों के बीच नफरत बढ़ाने की साजिश रचने का आरोप है। इसी मामले में केस दर्ज होने के बाद मनीष कश्यप ने 18 मार्च को Bihar के पश्चिम चंपारण जिले के जगदीशपुर ओपी में सरेंडर किया था। इसके बाद 29 मार्च को तमिलनाडु पुलिस उसे अपने साथ ले गई थी। वहीं तमिलनाडु पुलिस ने मनीष कश्यप के खिलाफ एनएसए भी लगा दिया है। ऐसे ही तमाम जानकारी के लिए बने रहिए inkhabar के साथ।